बात करें स्ट्रेटजी के रिटर्न की तो देख सकते हैं 43 पॉइंट का स्टॉप लॉस है और 325 पॉइंट का टारगेट यहाँ भी हमें मिला है। तो ये स्ट्रेटजी बहुत ही धमाकेदार और बेहतरीन स्ट्रेटजी अब तक साबित हुई है, ठीक है। हेलो ट्रेडर्स, तो भाई लोग स्वागत है आपका आज की इस नई वीडियो में। मैं हूं हर्ष और जैसे कि आप सब लोग जानते हैं मैं ज़्यादातर स्ट्रेटजी जो बनाता हूं वो मैं बिगनर्स के लिए बनाता हूं, क्योंकि बिगनर्स ही हैं जो पैसा नहीं कमा पा रहे हैं, बाकी सब लोग पैसा कमा रहे हैं सर। कोई Scalping करता है, कोई स्विंग ट्रेडिंग करता है, कोई स्टॉक्स में से पैसा कमा रहा है, कोई कमोडिटी में से, कोई ऑप्शन में, कोई फ्यूचर्स में, ठीक है। लेकिन केवल बिगनर्स भाई ऐसे हैं जो पैसा नहीं कमा रहे, वो केवल पैसा गंवा रहे हैं, क्योंकि उनको ज़रूरत है एक सही लॉजिक की, एक सही स्ट्रेटजी की, जिससे वो एक अच्छा खासा पैसा कमा सकें और लॉस के जो चांसेज हैं वो भी थोड़े कम हो जाएं, ठीक है। क्योंकि ज़्यादातर चांसेज हमें लॉस के होते हैं और प्रॉफिट के चांसेज बहुत कम हो जाते हैं, क्योंकि जो हमारी स्ट्रेटजी होती है उसकी एक्यूरेसी बहुत कम होती है, ठीक है। लेकिन अगर आप बिगिनर हैं तो मैं आपको समझाना चाहूँगा कि अगर आप Scalping से पैसा कमाना चाहते हैं ना, तो या तो आपको जो कम प्रॉफिट मिल रहा है ना उसको अच्छा प्रॉफिट समझना होगा, मतलब कि आपको सब्र रखना होगा, जो छोटा प्रॉफिट मिल रहा है उसको प्रॉफिट समझिए और आपको तुलना नहीं करनी होगी कि मान के चलते हैं आपको दो सौ रुपये यहाँ पे मिले हैं तो आपको तुलना नहीं करनी है कि भाई कोई बीस हज़ार रुपये भी कमा रहा है, ठीक है। आपको ये कंपेयर नहीं करना है कि आप कोई बीस हज़ार कमा रहा है, मुझे सिर्फ दो सौ मिले। तो मान के चलते हैं आपने एक लॉट बाई किया है, ठीक है, सिर्फ एक लॉट आपने बाई किया है, ठीक है, और पॉइंट्स आपको मिले हैं दस पॉइंट, ठीक है। तो दस पॉइंट में कितना प्रॉफिट होगा, एक लॉट में प्रॉफिट आपका दस पॉइंट में होगा सिर्फ डेढ़ सौ रुपये का, ठीक है। वहीं पर किसी ने सौ लॉट लिए हैं सर, ठीक है, किसी ने सौ लॉट लिए हैं, उन्हीं दस लॉट से उसका जो प्रॉफिट हो जाएगा वो हो जाएगा आपका पंद्रह हजार रुपये का। तो भाई अगर आप इस झमेले में पड़ गए कि किसी ने पंद्रह हजार रुपये कमाए हैं, उन्हीं दस पॉइंट से मैंने सिर्फ डेढ़ सौ रुपये कमाए हैं, तो भाई अगर आप इस चक्कर में पड़ गए तो आपको जीवन में कभी लॉस नहीं होगा। आप लोगों को प्रॉफिट अगर करना है ना, अगर आपको प्रॉफिटेबल ट्रेडर बनना है तो आपको जो प्रॉफिट है ना वो परसेंट वाइज में देखना होगा कि आपने कैपिटल कितनी लगाई है, ठीक है। कैपिटल के हिसाब से आप परसेंट के हिसाब से जब ट्रेड करेंगे ना तब आप हमेशा प्रॉफिट में रहेंगे और प्रॉफिटेबल ट्रेडर बन जाएंगे, ठीक है। तो मान के चलते हैं आपने एक लॉट को बाई किया, ठीक है, एक लॉट बाई किया, एक लॉट में आपका जो प्रीमियम लगा वो लगाया आपका पाँच हज़ार, ठीक है। पाँच हज़ार रुपये अगर आपने प्रीमियम लगाए हैं तो आपका जो प्रॉफिट है वो पाँच सौ रुपये का होना चाहिए। और अगर Scalping से पाँच हज़ार रुपये आपको बन जाते हैं ना तो ये हो गया आपका दस परसेंट का प्रॉफिट, ठीक है, आपने दस परसेंट का प्रॉफिट ले लिया सर। वहीं पर किसी ने मान के चलते हैं सौ लॉट लिए, ठीक है, तो सौ लॉट को बाई करने में वहीं पर उसकी कैपिटल जो लगेगी वो लगेगी आपकी पाँच लाख रुपए, ठीक है, पाँच लाख रुपए लगाए उसने और उसका जो प्रॉफिट होगा वो वहीं पर दस परसेंट लेगा सिर्फ, वो भी आपका पचास हजार, ठीक है। तो आपने कमाए सिर्फ पाँच सौ रुपये और उसने कमाए पचास हजार रुपये, लेकिन ये जो पचास हजार प्रॉफिट है ना इस पाँच लाख की कैपिटल का सिर्फ दस परसेंट है, ठीक है। तो आप लोग यहाँ पर कंफ्यूज हो जाते हो कि भाई मैंने सिर्फ पाँच सौ रुपये कमाए, किसी ने पचास हजार रुपये कमाए, लेकिन कैपिटल उसने पाँच लाख लगाया, ये आप भूल जाते हो। तो भाई आप बड़ी कैपिटल वालों की अगर आप वहाँ पे बराबरी तुलना करोगे ना तो भाई आप हमेशा लॉस में रहेंगे। तो आप ये सोचिए कि मैंने कैपिटल छोटा लगाया है तो मेरा प्रॉफिट भी छोटा ही होगा, ठीक है। आप पाँच सौ रुपये के बजाय आप लोग सोचने लगे कि भाई मुझे दो हज़ार का प्रॉफिट हो जाए, तो दो हज़ार के प्रॉफिट के लिए आपको काफ़ी ज़्यादा वेट करना पड़ेगा, ठीक है।
जब आप यहाँ पे सोचेंगे कि भाई ये जो 500 का प्रॉफिट है ये मेरा 2000 में बदल जाए, और 2000 होता है 5000 का 40%, ठीक है, तो 40% आपको सिर्फ एक दिन में चाहिए, जो कि एक अच्छा ट्रेडर सोचता है कि मेरा मंथ एंड में 20% के आसपास प्रॉफिट हो जाए ना, वो काफ़ी प्रॉफिट है मेरे लिए। बड़े ट्रेडर्स की जो साइकोलॉजी है वो थोड़ी अलग होती है, ठीक है। उसके पास में 5 करोड़ रुपए हैं, ठीक है, 5 करोड़ रुपए हैं उसके पास में, वो सोचता है सिर्फ 20% मुझे मंथ एंड में मिल जाए, मतलब कि 1 करोड़ रुपए का मुझे प्रॉफिट हो जाए, ठीक है। वो मंथ एंड में 20% कमाना चाहता है, लेकिन आपके पास में कैपिटल सिर्फ 5,000 है, आपको मंथ एंड में अगर 1,000 का प्रॉफिट हो भी जो जाता है ना, तो आप लोग सोचेंगे यार क्या कमाया मैंने, सिर्फ 5,000 रुपये से एक महीने से मेहनत कर रहा हूँ और सिर्फ 1,000 रुपये मिले। लेकिन परसेंटेज वाइज में देखें ना, आपको सिर्फ एक महीने में 20% का प्रॉफिट मिला है, ठीक है। बस यही थोड़ी सी साइकोलॉजी ये आपको मेंटेन करनी पड़ेगी। हाँ, एक चीज़, एक तरीका मैं आपको बता देता हूँ कि आप लोग बड़ा प्रॉफिट कमा सकते हैं, ठीक है। बड़े प्रॉफिट को कमाना बहुत आसान बनना बन गया है। मान के चलते हैं आपने एक लॉट बाई किया, 5,000 रुपये की कैपिटल लगाई और आपका जो प्रॉफिट हुआ वो 10 पॉइंट लेने के बावजूद भी आपको 150 रुपये का प्रॉफिट हुआ, ठीक है। बहुत मिनिमाइज कर रहा हूँ मैं। वहीं पर अगर आप आस्था ट्रेड यूज करते हैं, यानी कि Rupeezy, Rupeezy एक अकेला ऐसा ब्रोकर है जो आपको 5 गुना मार्जिन दे रहा है सर, ठीक है, 5x margin दे रहा है। तो वहीं पर जो 5,000 रुपये हैं, इन्हीं 5,000 रुपये से आप एक के बजाय 5 लॉट बाई कर सकते हैं, ठीक है। 5 लॉट में कैपिटल आपकी 5,000 ही लगेगी, क्योंकि आप Rupeezy यूज कर रहे हैं, यानी कि आस्था ट्रेड, वो आपको 5 गुना मार्जिन दे रहा है। तो उन्हीं 5,000 से आप 5 लॉट बाई कर पाएंगे, 5,000 रुपये लगेंगे आपके। और अगर आपको पॉइंट्स मिलते हैं 10, तो आपका जो प्रॉफिट है वो हो जाएगा आपका 1500 का, ठीक है। तो ये कुछ देखने में अच्छा लगेगा कि आपको 1500 रुपये का प्रॉफिट मिला, ठीक है, उन्हीं 10 पॉइंट से, ठीक है, जो 10 पॉइंट पहले मिले थे, उन्हीं 5,000 रुपये से जो मैंने पहले लगाए थे किसी और ब्रोकर में, ठीक है। तो जिनके पास में पैसा कम है, कम पैसे से ट्रेड करना चाहते हैं, तो वो लोग Rupeezy यानी कि आस्था ट्रेड में अकाउंट ओपन करा के अपने 5 गुने मार्जिन का लाभ उठा सकते हैं, ठीक है। देखिए, मैंने अभी आपको जो समझाने की कोशिश की है वो Scalping के लिए समझाने की कोशिश की है, क्योंकि Scalping में अगर हमारे पास लॉट साइज ज़्यादा रहेंगे ना, तो ज़्यादा लॉट साइज से हमें कम पॉइंट्स में अच्छा प्रॉफिट हो जाता है, ठीक है। तो Scalping के लिए एक बेहतरीन स्ट्रेटजी की हमें ज़रूरत पड़ती है। तो मार्केट ओपन जैसे ही होगा ना, तो हमारी स्ट्रेटजी सबसे पहले क्या बनेगी, हमें यहाँ पे ढूंढनी है सिर्फ नौ बजकर सत्रह मिनट की कैंडल, ठीक है। आप लोग कमेंट में ये मत लिखना कि भाई आप लोग ऐसी ही स्ट्रेटजी बनाते रहते हो भाई, कभी नौ बज के तेईस, कभी उनतीस, कभी सत्रह, ठीक है। सभी स्ट्रेटजीज के अलग अलग लॉजिक हैं। आप लोग 923 को कभी यूज करके देख लीजिए, आपको 10 ट्रेड मिलेंगे ना, 10 मतलब कि 10 दिन में अगर आपको 10 ट्रेड मिलती हैं तो 10 दिन में आपके 7 ट्रेड सक्सेसफुल जाएंगे, 3 ही आपके एसएल जाएंगे, ठीक है। ये कंफर्म है, आपको 7 ट्रेड सक्सेसफुल मिलेंगी सर, ठीक है। 10 दिन आप लगातार यूज करके तो देखिए, आप लोग एक दिन यूज करते हैं और बाई चांस उस दिन अगर आपको लॉस हो जाता है तो आप लोग कहते हैं स्ट्रेटजी बेकार है। भाई एक दिन में किसी भी स्ट्रेटजी का लॉजिक नहीं देखा जा सकता है।
एक्यूरेसी समझ में नहीं आ सकती है, क्योंकि एक दिन में आप क्या ही पता लगा लेंगे। तो आज की जो स्ट्रेटजी हमारी नौ बज के सत्रह मिनट की कैंडल है, ठीक है, और इसके ऊपर मैं कुछ लॉजिक्स भी बताऊंगा, इसको मैं आपको स्टॉप लॉस बताऊंगा, इसमें आपको टारगेट दिखाऊंगा मैं, और बैक टेस्ट दिखाऊंगा पूरे फरवरी महीने की, ठीक है, यानी कि पिछले पूरे पंद्रह दिन की, ठीक है। तो चार दिन आपके संडे और सैटरडे निकाल दीजिए, तो ग्यारह दिन की मैं आपको ट्रेड यहाँ पे दिखाने वाला हूँ। आप लोग स्टॉप लॉस गिन कर, ठीक है, कितने स्टॉप लॉस हिट हुए हैं वो गिन कर आप मुझे कमेंट में बताना। कम से कम अस्सी परसेंट या फिर सत्तर परसेंट की इसकी एक्यूरेसी है, ठीक है। आपके दस दिन में से लगभग सात दिन आपके ये सक्सेसफुल ट्रेड देगी, ठीक है। ये स्ट्रेटजी आपको सत्तर परसेंट की एक्यूरेसी देगी और आपको कम से कम तीस चालीस पॉइंट आपको कम से कम देगी ये, ठीक है। प्रीमियम के तीस पॉइंट काफी बड़ा प्रॉफिट है, ठीक है। मैं लिख के दे रहा हूँ यहाँ पे, प्रीमियम में आपको तीस पॉइंट मिलेंगे, ठीक है, Scalping Strategy से। और अभी अभी मैंने आपको ये कि साइकोलॉजी समझाई थी, वो सिर्फ दस पॉइंट से समझाई थी, लेकिन आपको स्ट्रेटजी देगी कम से कम पच्चीस तीस पॉइंट डेली, ठीक है। तो किसी भी स्ट्रेटजी की एक्यूरेसी को समझने के लिए हमें यहाँ पे बैक टेस्ट करनी होती है। तो सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं बैक टेस्ट से, ठीक है। तो आज के दिन तारीख है पंद्रह, और पंद्रह तारीख को देखिए मैंने यहाँ पे सब कुछ मार्क कर रखा है ताकि वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो। तो यहाँ पर हमारी जो कैंडल है नौ बजकर सत्रह मिनट की कैंडल, तो यहाँ पे ये रेड वाली कैंडल बनी है, ठीक है। ये वाली रेड वाली कैंडल यहाँ पे नौ बजकर सत्रह मिनट की बनी है। तो इस कैंडल का ब्रेकआउट हुआ ऊपर की साइड में, ठीक है। आपको क्या करना है, नौ बज के सत्रह मिनट की कैंडल का, जैसे कोई कैंडल ऐसे है तो उसका हाई और लो मार्क कर लेना है, ठीक है। अगर नेक्स्ट कैंडल उसका हाई ब्रेकआउट कर देती है तो जैसे ही इस कैंडल के हाई से पाँच पॉइंट मार्केट ऊपर की ओर निकलता है ना, तो हमें वहाँ पे कॉल बाई कर लेना है। अगर मार्केट में ब्रेकआउट नीचे की साइड में हो रहा है, ठीक है, अगर कैंडल नीचे की साइड में ब्रेकआउट कर देती है तो हमें वहाँ पे पाँच पॉइंट नीचे आने के बाद, ठीक है, कैंडल के लो के, ठीक है, ये जो कैंडल रहेगी नौ बज के सत्रह मिनट की, इस कैंडल के लो के पाँच पॉइंट नीचे मार्केट आएगा तभी हम वहाँ पे पुट बाई कर लेंगे, ठीक है। बहुत ही सिंपल स्ट्रेटजी है, बस लॉजिक समझना है और कुछ रूल्स हैं, ठीक है, जो वीडियो के चलते हुए आपको समझ में आ जाएंगे। एक्यूरेसी को दिखा रहा हूं मैं, कुछ रूल्स हैं वो आपको समझने होंगे, फिर आप कहेंगे भाई स्ट्रेटजी बेकार है, वर्क नहीं कर रही है, ठीक है। तो रूल्स को समझना पड़ेगा आपको, ठीक है। तो नौ बजे सत्रह मिनट की कैंडल का यहाँ पे ब्रेकआउट कब हुआ, ऊपर की साइड में, ठीक है। मार्केट नीचे आया, ये हमारा यहाँ पे एक एसएल गया, ठीक है। देखिए मैंने स्ट्रेटजी की शुरुआत में ही आपको एक एसएल दिखाया, ठीक है। मैं इस एसएल को स्किप कर सकता था, ठीक है, मैं इस एसएल को नहीं दिखाता, मैं डायरेक्ट चौदह तारीख से शुरू कर सकता था ताकि मेरी स्ट्रेटजी बेहतरीन दिखे, ठीक है। लेकिन मैं यहाँ पे आपको सब कुछ स्पष्ट दिखा रहा हूँ क्योंकि मैं ईमानदार बनने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है। तो ये आपका एक एसएल है, आप इसे काउंट कर लीजिए, ठीक है।
देखिए सबसे बड़ी प्रॉब्लम हमारे लॉस की नहीं है कि भाई हमारा लॉस कितना हो रहा है, लेकिन उससे भी बड़ी प्रॉब्लम मुझे ये लग रही है कि कुछ भाई जिनके पास में पैसा कम है, कम पैसे से ट्रेड नहीं कर पाते हैं, भाई दो हज़ार, पाँच हज़ार, एक हज़ार, तीन हज़ार से हम कैसे ट्रेड करें। किसी किसी के पास में तो हज़ार पंद्रह सौ के ज़्यादा पैसा ही नहीं है, तो भाई इनसे हम इन द मनी या एट द मनी के ट्रेड्स को कैसे लें। तो जो भी भाई आस्था ट्रेड के बारे में नहीं जानते उनको मैं बता दूं, आस्था ट्रेड एक अकेला ऐसा ब्रोकर है जो आपको पाँच गुना मार्जिन दे रहा है। पाँच गुने मार्जिन का मतलब है कि अगर आप किसी भी ब्रोकर में मान के चलते हैं पाँच हज़ार रुपये में ट्रेड कर रहे हैं और पाँच हज़ार रुपये से जो लॉट आपको मिले हैं, मान के चलते हैं निफ्टी में आपने दो लॉट बाई कर लिए पाँच हज़ार रुपये में और अच्छा खासा प्रॉफिट आप कमा रहे हैं क्योंकि आप इन द मनी में ट्रेड कर रहे हैं। लेकिन जब आप आस्था ट्रेड यूज करेंगे ना, तो आस्था ट्रेड में इन दोनों लॉट्स को आप सिर्फ एक हज़ार रुपये में बाई कर सकते हैं, मतलब कि पाँच गुना कम प्रीमियम आपको पे करना पड़ता है, ठीक है। जो ट्रेड आपको पाँच हज़ार रुपये में कहीं पर मिलेगी वही ट्रेड आपको एक हज़ार रुपये में यहाँ पर मिल जाएगी, ठीक है। तो जब हम पाँच हज़ार रुपये यहाँ पे यूज करेंगे, जैसे कई भाई पूछ रहे हैं कि भाई हम प्रीमियम पूरा यूज करें तो क्या होगा, तो एक हज़ार रुपये में हमारे दो लोट यहाँ पे आस्था में मिल जाएंगे। तो जब हम पाँच हज़ार रुपये यूज करेंगे तो हमारे यहाँ पे दो पंजे दस लोट यहाँ पे आ जाएंगे। निफ्टी में जब हमारे दस लोट आ जाएंगे तो प्रॉफिट भी हमारा पाँच गुना ज़्यादा होगा, ठीक है। कई भाई पूछ रहे थे कि भाई क्या हमारा प्रॉफिट भी पाँच गुना ज़्यादा होगा क्योंकि प्रीमियम हमारा ज़्यादा लगेगा, तो भाई अगर आप पूरी कैपिटल यूज करेंगे तो पाँच गुना प्रॉफिट भी होगा, ठीक है। मैं तो उनके लिए बोल रहा हूँ कि जिन्हें जिनके पास में केवल हज़ार रुपये हैं, जिनके पास में केवल पंद्रह सौ रुपये हैं, जिनके पास में केवल दो हज़ार रुपये हैं, ठीक है, तो वो भाई भी दो हज़ार रुपये से आप यहाँ पे दस हज़ार रुपये की ट्रेड्स को ले सकते हैं आस्था ट्रेड में, ठीक है। तो जिनके पास में आस्था ट्रेड का अकाउंट नहीं है, जो भी लोग इंटरेस्टेड हैं आस्था ट्रेड में अकाउंट ओपन करना चाहते हैं, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल रखी है एंड कमेंट बॉक्स में मिल जाएगी, वहां पर जाकर आप आस्था ट्रेड में अकाउंट ओपन करा सकते हैं। अकाउंट ओपनिंग बिल्कुल फ्री है, तो जल्दी से जाइए और आस्था में अकाउंट ओपन करा के अपने पाँच गुने मार्जिन का लाभ उठाइए।
अब आप यहाँ पे मेरी एक्यूरेसी देखिए और स्ट्रेटजी को समझिए, ठीक है। अब चलते हैं चौदह तारीख की तरफ। ये हमारी चौदह तारीख आ गई और यहाँ पर आप देखिए ये है हमारी नौ बज के सत्रह मिनट की कैंडल, ये पंद्रह, ये सोलह, ये हमारी नौ बज के सत्रह मिनट की कैंडल। इसका हाई ब्रेकआउट हुआ है और यहाँ तक हमें प्रॉफिट मिला है। अगर लॉस होता तो हमें इतना सा होता, ठीक है। एक्यूरेसी की बात करें तो देख सकते हैं वन इस टू टू की हमारी यहाँ पे आपको एक्यूरेसी मिली है, मतलब कि रिस्क रिवॉर्ड मिला है आपको वन इस टू टू, ठीक है। आगे चलते हैं, मैं आपको जल्दी जल्दी दिखाऊंगा ताकि वीडियो जब ज़्यादा लंबी ना हो, ठीक है। आगे चलते हैं सर तेरह तारीख की तरफ, तेरह तारीख, ओके। यहाँ पर आप देख सकते हैं क्लियरली ये है आपकी नौ बज के सत्रह मिनट की कैंडल। इसका यहाँ पे लो ब्रेकआउट हुआ है सर, ठीक है, लो ब्रेकआउट हुआ है, यहाँ तक का प्रॉफिट मिला है। अगर यहाँ पे हम रिस्क रिवॉर्ड देखें तो टू पॉइंट फोर्टी फाइव यानी कि ढाई गुना प्रॉफिट यहाँ पे भी हमें मिला है सर, ठीक है। एक्यूरेसी समझिए, आपका एक एसएल गया है, दो ट्रेड सक्सेसफुल गई है, ठीक है। आगे चलते हैं, यहाँ पर आगे चलते हैं नौ बज के सत्रह मिनट की कैंडल, ठीक है। ये आप देख सकते हैं नौ बज के सत्रह मिनट की ये ग्रीन वाली कैंडल, ठीक है। हाई ब्रेकआउट हुआ है यहाँ पे और यहाँ तक का प्रॉफिट मिला है। और यहाँ पर अगर हम एक्यूरेसी देखें ना वन पॉइंट एट फाइव एट, मतलब कि डेढ़ गुने से ज़्यादा प्रॉफिट यहाँ पे मिला है स्टॉप लॉस से, ठीक है। तो यहाँ पे चार ट्रेड आपको दिखाई है, एक आपका एसएल गया है, तीन सक्सेसफुल गई है, ओके। नौ बज के सत्रह मिनट की कैंडल, ठीक है। यहाँ पर भी आप देख सकते हैं नौ बज के सत्रह मिनट की कैंडल, ये आपका लो यहाँ पे ब्रेकआउट हुआ है, ठीक है। ये है आपकी नौ बजे सत्रह मिनट की कैंडल और यहाँ तक आप देख सकते हैं वन इस टू वन, ठीक है। यहाँ पे क्या मिला आपको वन इस टू वन, ठीक है। ये चीज आप देखिए कुछ तो मिला है ना, ठीक है। आगे चलते हैं, मैं देखिए मैं आपको पूरी ईमानदारी से सब कुछ दिखा रहा हूँ, तो आप भी पूरी ईमानदारी से वीडियो देखिए और अच्छी लग जाए तो शायद लाइक करके भी चले जाएं, ठीक है। यहाँ पर एक नियम समझ में आ रहा है सर, ये आपको देखना पड़ेगा कि यहाँ पे प्रॉफिट तो तगड़ा मिला है, ठीक है, ये जो प्रॉफिट है ये तगड़ा मिला है, लेकिन यहाँ पे एक रूल है वो आपको समझना होगा।
कि ये है आपकी नौ बज के सत्रह मिनट की कैंडल रेड वाली, यहाँ पर आपको दिख रहा है ये दूसरी वाली कैंडल ये नीचे की साइड में ब्रेकआउट कर रही है, ठीक है। लेकिन इस रेड वाली कैंडल का जो लो है ना उससे पाँच पॉइंट नीचे नहीं आई है, ये सिर्फ तीन पॉइंट नीचे आई है, ठीक है, तीन या चार पॉइंट आई है लेकिन पाँच पॉइंट नीचे नहीं आई है। तो जब तक उस कैंडल के पाँच पॉइंट नीचे दूसरी कैंडल ब्रेकआउट नहीं करेगी तब तक हम पुट बाई नहीं करेंगे, ओके। ये रूल आपको लिख लेना है, याद रखना है। तो यहाँ पे ब्रेकआउट हुआ है ऊपर की साइड में और यहाँ पे रिस्क रिवॉर्ड देख सकते हैं आप वन इस टू थ्री के आसपास, ठीक है, ज़्यादा नहीं है, वन इस टू थ्री के आसपास है। और टारगेट की बात करें तो हमें यहाँ पे पॉइंट्स मिले हैं, यहाँ पर देख सकते हैं बत्तीस पॉइंट का स्टॉप लॉस है और पचानवे पॉइंट का हमें टारगेट यहाँ पे ईजिली मिला है। चलिए आगे चलते हैं, अभी आठ तारीख आई है, ओके। आप स्टॉप लॉस गिन लीजिए, अभी तक एक भी स्टॉप लॉस हिट नहीं हुआ है सर, ओके। आगे चलते हैं सर, नौ बजकर सत्रह मिनट की कैंडल, यहाँ पे आपका एक एसएल गया है। मैंने यहाँ पे आपको क्लियरली दिखाया है नौ बज के सत्रह मिनट की कैंडल है, इसका हाई ब्रेकआउट हुआ ऊपर की साइड में क्योंकि पाँच पॉइंट ऊपर निकल चुकी है। अगर हम यहाँ पे कॉल बाई करते हैं तो यहाँ पे हमारा एसएल गया, ठीक है, ये हमारे हो गए दो एसएल, ओके, दो एसएल गए हैं, बाकी सभी ट्रेड सक्सेसफुल गई हैं अब तक। आगे चलते हैं, पूरी फरवरी का मैं आपको दिखाने वाला हूं, तो थोड़ा सा दो मिनट और वेट कीजिए, बस वीडियो को एंड करने वाला हूं। तो यहाँ पर आगे चलते हैं, ये देखिए सर, तो नौ बजकर सत्रह मिनट की कैंडल है हमारी ये रेड वाली, ठीक है, ये पंद्रह की कैंडल, ये ग्रीन वाली सोलह की कैंडल, ये रेड वाली है सत्रह की कैंडल, नौ बज के सत्रह मिनट की कैंडल। इसका ब्रेकआउट हुआ नीचे की साइड में और यहाँ तक हमें प्रॉफिट मिला है। रिस्क रिवॉर्ड देख सकते हैं आप, रिस्क रिवॉर्ड हमारा ढाई गुना, ठीक है, यहाँ पे टारगेट मिला है हमें अस्सी पॉइंट का, स्टॉप लॉस हमारा तैंतीस पॉइंट का मात्र, ठीक है, दो गुने से भी ज्यादा, ढाई गुने के आसपास का यहाँ पे प्रॉफिट मिला है हमें, ठीक है। आगे चलते हैं सर, ठीक है, हमारे स्टॉप लॉस आप गिन चुके हैं। आप देखिए, आप एक काम कीजिए, आप स्टॉप लॉस जरूर गिन के मुझे कमेंट में बताइए कि कितने स्टॉप लॉस हुए हैं और इस स्ट्रेटजी की एक्यूरेसी कितनी हो सकती है। यहाँ पे नौ बज के सत्रह मिनट की कैंडल लो ब्रेकआउट हुआ नीचे की साइड में और यहाँ तक का प्रॉफिट मिला है। यहाँ पर भी हमें देख सकते हैं पैंतीस पॉइंट का स्टॉप लॉस है और चौरानवे पॉइंट का हमें यहाँ पे टारगेट मिला है, ठीक है। बहुत ही बेहतरीन और गजब की स्ट्रेटजी है और बहुत ही सिंपल, ठीक है, इससे सिंपल और क्या ही रहेगा सर, ठीक है, इससे सिंपल क्या ही मिल सकता है। और बिगनर्स के लिए मेरे हिसाब से ये ब्रह्मास्त्र काम करेगी। और यहाँ पर आप स्टॉप लॉस भी गिनते रहिए, मैं आपको सब कुछ दिखा रहा हूँ क्लियरली। यहाँ पर देखिए नौ बज के सत्रह मिनट की कैंडल ब्रेकआउट हुआ ऊपर की साइड में, वन इस टू वन से ज़्यादा मिला है, ठीक है, कितना भी हो one is to one point four six, ठीक है, बयालीस पॉइंट का स्टॉप लॉस, बासठ पॉइंट का टारगेट, काफ़ी है सर, ठीक है, अच्छा प्रॉफिट है, प्रॉफिट आपको मिलेगा, ठीक है, प्रॉफिट आपको मिलेगा, ये आपके लिए कंफर्म है और ये हमेशा याद रखिए। लेकिन आपको कंसिस्टेंसी के साथ में ट्रेड करना पड़ेगा, क्योंकि कंसिस्टेंसी के साथ में ट्रेड नहीं करेंगे तो भाई क्या ही कमाएंगे, ठीक है। तो ये हमारा लास्ट दिन आ चुका है फरवरी का, ठीक है, ये है एक फरवरी का दिन और यहाँ पर ये है हमारी नौ बज के सत्रह मिनट की कैंडल और यहाँ से आप देख सकते हैं ब्रेकआउट नीचे हुआ, यहाँ तक का प्रॉफिट मिला है, ठीक है, मार्केट यहाँ तक गिरा है।
आप लोग यहाँ पे ट्रेलिंग स्टॉप लॉस के साथ में ट्रेंड को राइड करें तो एक ईजिली एक बड़ा प्रॉफिट यहाँ भी हमें मिला है। बात करें स्ट्रेटजी के रिटर्न की तो देख सकते हैं 43 पॉइंट का स्टॉप लॉस है और 325 पॉइंट का टारगेट यहाँ भी हमें मिला है। तो ये स्ट्रेटजी बहुत ही धमाकेदार और बेहतरीन स्ट्रेटजी अब तक साबित हुई है, ठीक है। तो मैंने आपको पूरे फरवरी के दिखाए हैं और ज़्यादा से ज़्यादा मुझे याद नहीं है 2 या 3 यहाँ पे स्टॉप लॉस हमारे हिट हुए हैं। तो आप मुझे कमेंट में लिखकर जरूर बताइए कितने स्टॉप लॉस हिट हुए हैं और इसकी एक्यूरेसी क्या 70% कही जा सकती है। बाकी जिन्होंने अभी तक आस्था ट्रेड में अकाउंट ओपन नहीं किया, आस्था में अकाउंट ओपन करा लीजिए, अकाउंट ओपनिंग बिल्कुल फ्री है। आगे बढ़ने से पहले एक चीज़ मैं कहना चाहूँगा, कुछ भाई कॉल और पुट के बारे में कहते हैं भाई कि कॉल बाई करें या पुट बाई करें, तो भाई मैं टिप्स नहीं देता हूँ, लेकिन लेवल्स मैं आपको टेलीग्राम पर जरूर बताता हूँ। तो मार्केट किधर जाएगा, मार्केट गिरेगा या बढ़ेगा, crude oil, natural gas, stocks में कॉल बाई करें या पुट बाई करें, सब कुछ मैं वहाँ पे लेवल्स आपको टेलीग्राम पर बताता रहता हूँ। तो टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए, टेलीग्राम की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन डाल रखी है, वहाँ से आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। तो आप टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए और वहाँ पर जो अपडेट्स मिलते हैं उसके हिसाब से अगर आप ट्रेड करेंगे तो आपको अच्छे खासे प्रॉफिट्स भी होंगे, ठीक है।